श्री सदगुरु महाराज की जय। भक्ति साधना सूत्र, भाग पाँच। साधक को कभी कभी अपने मन को इस तरह से भी समझाना चाहिए कि जब तू सांसारिक काम करता है तो परमात्म संबंधी विचार नहीं करता, तू बराबर सांसारिक विषयों के आनंद में मदहोश रहता है और उस मदहोशी में परमात्म संबंधी विचार नहीं करता। इसी तरह जब परमात्म संबंधी कार्य करता है, ध्यान साधना करता है, तो संसार का तथा अन्य विषयों का ख्याल क्यों करता है? इस तरह से बराबर मन को समझाते रहना चाहिए। मन को प्रयत्न करके इतना साधना चाहिए कि वह कुछ समय के लिए निर्विषय हो जाए। मन को निर्विषयी करने का प्रयत्न ही उसमें निर्मलता लाता है। इसके लिए साधक बराबर शुद्ध और सच्चे मन से सदगुरु महाराज से प्रार्थना करता रहे। प्रार्थना में किसी प्रकार का आवेश, क्रोध, अहंकार या कपट नहीं होना चाहिए। अत्यंत दीनता के साथ सच्चे मन से भक्ति और प्रेम के रस में डूबकर प्रार्थना करनी चाहिए। ऐसा करने से चित्त का मल धुलता है, परमात्म कृपा की वर्षा होती है, अंतःकरण आनंदित होता है। श्री सदगुरु महाराज की जय।